नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए शानदार वीडियो में। आप में से काफी सारे लोगों ने जो है Yantra India Limited के बारे में जो है संपूर्ण जानकारी के बारे में हमें जो है कमेंट करके बताया था। तो आज के हम इसमें बात करेंगे Yantra India Limited में जो अप्रेंटिसशिप की vacancy निकाली गई है उसका संपूर्ण जानकारी हम समझेंगे। सबसे पहले हम ये भी जानेंगे कि इसमें salary आपको कितना मिलेगा, क्योंकि काफी सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि salary के बारे में बताइए और ये किस प्रकार की जॉब है, अप्रेंटिसशिप क्या होता है, इसके क्या फायदे हैं, सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे। और जिस संस्था से यानी Yantra India Limited से आप जो है ये आप अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर रहे हैं, क्या ये प्राइवेट है या गवर्नमेंट है, इसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो आइए जान लेते हैं डिटेल में। देखिए, vacancy निकाली गई फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप के पोस्ट पे तिरपन सौ पंचानवे पोस्ट हैं, जिसमें दसवीं पास के लिए अलग से पोस्ट है, जिसमें नॉन आईटीआई जिसको बोलते हैं अठारह सौ सतासी पोस्ट है, सिर्फ दसवीं पास है तो आप जो है किसी भी ट्रेड में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इसमें से। अगर आप एक्स आईटीआई हैं, एक्स आईटीआई का मतलब हो गया फ्रेंड्स आपने दसवीं के साथ साथ आईटीआई किया हुआ है, दस प्लस आईटीआई, तो आप जो है पैंतीस सौ आठ पदों पर vacancy इनके लिए, इनका अलग सीट है, इनका अलग सीट है, तो आप आवेदन दे सकते हैं। लेकिन जिस ट्रेड से आपने आईटीआई किया हुआ है उसी ट्रेड में आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जिस ट्रेड में यहाँ पे vacancy निकली हुई है और उस ट्रेड में आईटीआई आपने नहीं किया हुआ है तो फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, तब आपको जो है इसके साथ जाना होगा, नॉन आईटीआई वाले के साथ जाना होगा। तो उम्मीद है आपको इतना समझ में आ गया होगा ओवरऑल vacancy के बारे में। इसका आवेदन शुरू हो चुका है, कैसे फॉर्म भरना है मैंने ऑलरेडी जो है इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, Form Apply कैसे करना है, वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा। लास्ट डेट फॉर्म भरने का 28 मार्च 2023 है, 1 मार्च से आवेदन शुरू है। और फॉर्म भरने के लिए जनरल ओबीसी को दो सौ रुपये प्लस जीएसटी और एससी एसटी फीमेल को जो है सौ रुपये। हम ये भी जानेंगे कि क्या साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट, पंचानवे परसेंट किसका सिलेक्शन होने का चांस ज्यादा होता है, क्योंकि इस vacancy में कोई आपको एग्जाम नहीं होगा, बिना एग्जाम के बेसिस पे, मतलब मेरिट के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, जो कि हम यहाँ पे जानते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Yantra India Limited है क्या, थोड़ा सा जानकारी दूंगा, और अप्रेंटिसशिप करने से क्या फायदे हैं, ठीक है ना। देखिए, Yantra India Limited जो है एक गवर्नमेंट संस्था है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के देखरेख में काम करती है। इनका काम होता है यंत्र बनाना, जैसे गोला बारूद हो गया या जो भी औजार होते हैं जो भी डिफेंस के लिए यूज होते हैं, हथियार, या जो भी आपको देखे होंगे बहुत सारे हथियार होते हैं, बंदूक वगैरह, गोला बारूद, आप जो है ओवरऑल समझ रहे होंगे कि मतलब ये यंत्र बनाने का काम करती है। ओवरऑल आप यहाँ पे समझिए, यंत्र मतलब फ्रेंड्स आप सबको पता है मशीनरी जैसी चीजों को बनाती है, गोला भी बनाती है, बारूद, बंदूक वगैरह सब चीज बनाती है। तो ये कंपनी जो है ये काम करती है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत में आती है। अब ये जो है गवर्नमेंट है, ये प्राइवेट नहीं है, ये जो है एक गवर्नमेंट संस्था है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में आती है। इसके साथ साथ यहाँ पे हम बात करते हैं अप्रेंटिसशिप होता क्या है। देखिए फ्रेंड्स, अप्रेंटिसशिप का मतलब होता है एक तरह से ट्रेनिंग।
आप सिंपल समझिए, आपको एक साल डेढ़ साल के लिए जो है ट्रेनिंग दिया जाता है। आपको जो फैक्ट्री है वहां पे आपको एक साल डेढ़ साल तक रखा जाता है और आपको जो है सिखाया जाता है कि किस प्रकार से जो है काम होते हैं, किस प्रकार से आप काम कर सकते हैं। और काम जब आप सीख जाइएगा ना तो आप स्किल्ड हो जाइएगा। जब स्किल्ड हो जाइएगा तो आपको जो है एक सर्टिफिकेट मिल जाता है कि Yantra India Limited के द्वारा जो है आपको जो है ट्रेनिंग दिया गया, अप्रेंटिसशिप के तौर पे आपने काम किया, और वो सर्टिफिकेट आपको बहुत ज्यादा जो है आगे चल के प्रेफरेंस देता है। प्रेफरेंस मतलब मान लीजिए सपोज Railway में भर्ती आ गई, तो Railway में जब भर्ती आएगी तो वहां पूछता है फॉर्म भरते समय कि क्या आपने कहीं अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, क्या आपने कहीं ट्रेनिंग किया हुआ है। जैसे कि फिटर से, वेल्डर से, कारपेंटर से, इलेक्ट्रीशियन से काफी सारी vacancy Railway में आती रहती है और भी इन द फ्यूचर आएगी। ग्रुप डी में भी vacancy आती है, एनटीपीसी में vacancy आती है। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप किए रहेंगे ना तो वहां पे आप यस करेंगे तो पूछेगा किस संस्था से किए हैं और बताएंगे तो आपको प्रीफरेंस मिल जाता है, आपको जो है रिजर्वेशन मिल जाता है कि हाँ आप जो है एक स्किल्ड पर्सन है, आपने एक साल डेढ़ साल जो है काम किया हुआ है। अब यहाँ पे थोड़ा सा salary आपको देखने को मिलता है। अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग मैंने बोला, ट्रेनिंग में आपको साथ साथ salary मिलता है। अगर आप दसवीं पे भर रहे हैं फॉर्म, दसवीं पे सिलेक्शन होता है तो छह हजार आपको पर मंथ salary के मत बोलिए, इसको स्टाइपन बोलते हैं एक तरह से। और अगर आप आईटीआई पे भर रहे हैं तो आपको सात हजार जो है पर मंथ मिलेगा। इतना में आपको रहना खाना सब अपना जो है देखना है। कंपनी आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं प्रोवाइड करेगी, बस आपको मंथली जो है पे कर देगी स्टाइपन, बस हो गया। तो लेकिन मैंने आपको बताया ना, ट्रेनिंग लेना बहुत जरूरी है। अगर आप इस ट्रेड से जो है रखते हैं नॉलेज, आप दसवीं पास हैं तो भी जा सकते हैं, और आप जो है दसवीं के साथ आईटीआई के हैं तो भी आप जा सकते हैं। ट्रेनिंग ले लीजिएगा ना फ्रेंड्स, आपको तो नॉलेज हो जाएगी और नॉलेज के बल पे जो है आप कहीं भी वर्क कर सकते हैं, या गवर्नमेंट में भी जॉब आता है तो जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको छूट मिल जाती है। अप्रेंटिसशिप करने का यही जो है आपको प्रॉफिट होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे age limit के बारे में और यहाँ पे एप्लीकेशन फी के बारे में। देखिए age limit आपका जो है यहाँ पे बोला गया है कि 15 इयर्स मिनिमम, मैक्सिमम जो है 24 इयर्स। और यहाँ पे एज का जो यहाँ लिमिट दिया है वो 28 अक्टूबर, 28 मार्च, सॉरी 28 मार्च 2023 तक जो है आपको काउंट करने हैं अपना एज। इसके बाद से एप्लीकेशन फी देखिए, यहाँ पे जनरल ओबीसी को 200 प्लस जीएसटी आपको देना होता है, एससी एसटी फीमेल को और विकलांग को 100 रुपये प्लस जीएसटी। तो ये आपको एप्लीकेशन फी रखा गया है। अब बात आती है कि क्या 60%, 70% या 80%, 90% या 95%। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इसमें आपको कोई जो है एग्जाम नहीं होगा। तो इसमें एग्जाम जब नहीं होगा तो सिलेक्शन जो होगा वो फ्रेंड्स आपके परसेंटेज के बेस पे होगा। अगर आप नॉन आईटीआई से फॉर्म भर रहे हैं, मतलब केवल दसवीं पे, तो दसवीं का जो मार्क्स है ना आपके, दसवीं के जो मार्क्स आते हैं, आपके ग्रेड होगा, मार्क्स होगा, उसके बेसिस पे सिलेक्शन होगा। अगर आप एक्स आईटीआई के लिए आवेदन देते हैं, मतलब दसवीं के साथ साथ आईटीआई, तो इसमें क्या होगा ना, दसवीं का प्लस आईटीआई का जो है मार्क्स के बेस पे जो है आपका यहाँ पे क्या होगा, मेरिट बनेगा। अब बात आती है कितने परसेंट वालों का सिलेक्शन होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसका कोई जो है अनुमान नहीं है। हालांकि इन्होंने बोला हुआ है कि आपको कम से कम 50% है तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं। अब सोचिए इसके बाद वाले ही फॉर्म भरेंगे, मतलब इक्यावन बावन ऐसे करके है, 50% भी तो फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या 60% वालों, 70%, 80% वालों को सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? मेरे हिसाब से देखिए फ्रेंड्स, इस तरह की जो भी vacancy आती है ना, काफी हाई कटअप रहता है। आप Railway में भी मैंने काफी सारे अप्रेंटिसशिप की vacancy के ऊपर वीडियो बनाया हुआ, उसमें भी मैंने देखा है कि 90, 80, 90, मतलब जो है 100% तक वालों का भी सिलेक्शन मैंने देखा हुआ है। तो वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सीबीएसई वालों का आप सबको पता है ज्यादा परसेंटेज होता है, तो उन लोगों का ज्यादा चांस होता है सिलेक्शन होने का। बिहार बोर्ड वालों का अगर किसी का 90 है, 95 है, 80 प्लस है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप भर सकते हैं, चांस होने का जो है संभावना है। लेकिन अगर आपका 50% है, 60% है, तो उम्मीद कम है। हालांकि ये नहीं है कि आप फॉर्म मत भरिए, अगर आपकी इच्छा है तो जरूर फॉर्म भरिए। 100 रुपया तो एप्लीकेशन फी लाएंगे, बाकी 200 रुपया जनरल ओबीसी को है, तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप 60-70 हैं तो रिकमेंड करता हूं भर सकते हैं, लेकिन चांस होने का सिलेक्शन जो है 10% है। अगर आपका ज्यादा परसेंट है तो आप जरूर फॉर्म को अप्लाई करिए, 100% आपका जो सिलेक्शन यहाँ पे होने का चांस है। यानी 80 प्लस अगर आपका है तो आपको ज्यादा चांस है सिलेक्शन होने का। 60 से 70% वालों का सिलेक्शन होने का चांस बहुत ही कम है, 50% वालों को न के बराबर है। लेकिन डिपेंड करता है कि अगर आप, जैसे इनका 38 जो है क्या है, मैंने बताया ना आपको, 38 जो है इनका क्या है, कंपनियां हैं अलग-अलग राज्य में, पुणे में है, इसके बाद से आपका महाराष्ट्र जो आता है, मध्य प्रदेश में काफी सारी है, इसके बाद से उत्तर प्रदेश कानपुर में है, इसके बाद से वेस्ट बंगाल में है। तो अब डिपेंड करता है किस जो है कंपनी के लिए ज्यादा फॉर्म गिरते हैं, ठीक है ना। अगर मान लीजिए किसी कोलकाता वाले जो कंपनी है वहां पे ज्यादा फॉर्म गिर गए तो वहां का मेरिट हाई हो जाएगा, पुणे वाले में थोड़ा कम गिरे तो पुणे वाले में कम हो जाएगा। तो अब डिपेंड करता है कि आप कहाँ के लिए फॉर्म भर रहे हैं, किस जो है यंत्र लिमिटेड कंपनी के लिए भर रहे हैं, तो उसके ऊपर मेरिट यहाँ पे बनेगा अलग अलग, ठीक है ना। दसवीं के लिए आपको अलग से मेरिट बनेगा और आईटीआई प्लस दसवीं है तो आपको अलग से मेरिट बनेगा। तो इतना आपको ओवरऑल जानकारी समझ में आ गया होगा कि ये क्या है, कैसे आपको है और ये सब क्या है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, लेकिन एक चीज यहाँ पे टर्म कंडीशन आप लोग नहीं ध्यान दे रहे हैं। मैथ और साइंस में कम से कम 40% मार्क्स हैं तो ही आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके विषय मैथ और साइंस नहीं पढ़े हैं 10वीं क्लास में तो आप इस vacancy के लिए एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए, इतना आपको समझ में आना चाहिए। और बाकी जो ओवरऑल है वो 50% से कम नहीं होनी चाहिए, और जो आईटीआई बेस पे आवेदन दे रहा है उसका भी पचास परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए आईटीआई और दसवीं में। तो ये जो है आपका प्रॉपर जो है मैंने डिस्कस करके बताया। कुछ मैंने आपके जो है क्वेश्चन पिक किए हुए हैं, वो क्वेश्चन पेपर मैंने जो है लिख के रखा हुआ है। कुछ क्वेश्चन मैंने लिख के रखा हुआ है, वो मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए, क्या मैथ एंड साइंस जरूरी है? जी हाँ, मैंने आपको बताया ना, मैथ और साइंस आपको कंपलसरी है, नहीं रहेगा फिर आवेदन नहीं कर पाएंगे। अप्रेंटिसशिप क्या है, मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही डिस्कस करके अच्छे से जानकारी दे दिया है और इसके फायदे भी मैंने बता दिए हैं। काफी सारे लोगों ने बोला था कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं आ रहा है फॉर्म भरते समय, तो फ्रेंड्स ई डब्ल्यू एस यहाँ पे नहीं लिया गया है। आपको अगर आप ई डब्ल्यू एस से हैं तो आप जनरल कैटेगरी में आवेदन देंगे। सैलरी कितनी है, तो सैलरी फ्रेंड्स मैंने आपको बताया ना, स्टाइपन मिलता है जो कि आपका यही सैलरी रहेगा। और सैलरी मत देखिए, आप देखिए कि अप्रेंटिसशिप हम कर रहे हैं, एक ट्रेनिंग ले रहे हैं, एक सर्टिफिकेट हम प्राप्त कर रहे हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपने पूछा था, तो सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता ही दिया, मेरिट के बेस पे बनेगा, जिसका सबसे ज़्यादा हाईएस्ट परसेंटेज होगा उसका चांस ज़्यादा है सिलेक्शन होने का। क्या गर्ल्स भी अप्लाई कर सकती है, फीमेल कैंडिडेट्स? जी हाँ, जरूर कर सकती हैं। एक से ज़्यादा फैक्ट्री के लिए अप्लाई होगा कि नहीं होगा? नहीं, आप एक से ज़्यादा फैक्ट्री के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। किसी एक ही फैक्ट्री के लिए आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। जब आप फॉर्म भरने जा रहे हैं ना, तो वहाँ पे लास्ट में पूछ रहा है कि आप चूज करिए कि किस फैक्ट्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो किसी एक ही के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यंत्र जो है गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया हुआ, एक गवर्नमेंट संस्था है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में काम करता है। कितने प्रतिशत पे मेरिट बनेगा, ये काफी सारे लोगों ने पूछा था। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने आपको यहाँ पे गेस करके बताया ना कि अगर आपका सत्तर प्लस है तो इस फॉर्म को मैं कहूँगा कि आप अप्लाई करिए, वरना इसके पीछे ना पड़िए, पैसा ही बर्बाद, टाइम ही बर्बाद। क्योंकि यहाँ पे जो सिलेक्शन होता है फ्रेंड्स ना, हाई कटअप जाते हैं इस तरह की vacancy के लिए, और खासकर दसवीं के लिए यहाँ पे है तो दसवीं के लिए आपने अठारह सौ सतासी पोस्ट है, तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा हाई कटअप जाएगा। तो ये ओवरऑल मैंने जो है क्वेश्चन पिक किया हुआ था मैंने प्रीवियस वीडियो के ऊपर, जिसमें मैंने आपको फॉर्म भर के बताया था कि कैसे फॉर्म को भरना है, तो वहाँ से मैंने ये क्वेश्चन पिक किया था। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, वीडियो बनाने में जो है काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।